Hey guys, welcome back to the channel of Designversity. आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एआई के बारे में। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने आपको एक टूल के बारे में बताया था जिसका नाम था डिज़ाइन सेंस, और ये एक एआई टूल है जिसकी हेल्प से आप अपने इमेज को लाइक इंटीरियर या एक्सटीरियर, एलिवेशन, कोई भी प्रोजेक्ट हो आप यहाँ पर आप डिज़ाइन कर सकते हैं। बट मैंने आपको बताया था कि उससे ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट नहीं निकला था। बट मैंने उस लाइक जैसे लास्ट वीडियो में मैं आपको बताया था कि मैंने अपने हैंड से बहुत कोशिश की और उसको हद तक के मैं ले गया और उसको अच्छे से अच्छा बनाने की कोशिश की। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वही चीज़ बताने जा रहा हूँ। तो मेनली मैं आपको पहले ये बता दूँ कि हमारा जो रेंडर आया था वो किस लाइक तरीके से आया था, क्या डिज़ाइन उसका निकल के आया था, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहला जो डिज़ाइन मैंने बनाया था वो इस तरीके से बनाया था, जो हमारा ये सामने दिख रहा है। तो ये जितना भी आप देख रहे हैं ये हमारा एआई की हेल्प से बना हुआ है। और ये दूसरा मैंने जो निकाला था वो ये निकाला था, जो ये भी अपना एआई की हेल्प से बना हुआ है। तो अब ये दो चीज़ आपको दिख रही गई है। अब तीसरी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, जो हमारा ये रियल प्रोजेक्ट है उसको मैंने अपने मैक्स से तैयार किया था, मैक्स से डिज़ाइन किया था, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और ओके, तो आप ये देख रहे हैं कि हमारा ये रियल प्रोजेक्ट है जो कि मैंने मैक्स से इसको निकाला था। तो मैंने इसी को अपने एआई में कन्वर्ट किया था और इसने हद तक के थोड़ा अच्छा निकाल के दे दिया था। तो मैंने क्लाइंट को भी सेंड किया था, तो क्लाइंट को हद तक के अच्छा लगा था। इट्स नॉट लाइक कि उसने इसको लाइक फाइनल कर दिया था। इट्स नॉट लाइक मैंने बहुत जल्दी एक ही दो, दो तीन मिनट में इसको मैंने रेडी कर लिया था अपने प्रेजेंटेशन के लिए। तो it's not like a final thing. और उसके बाद हमें मैक्स पे काम करना ही पड़ा। तो हद तक कि आप ये सामने देख रहे होंगे इसने अपने अच्छा रिज़ल्ट दिया है, नॉट अ बैड। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इसको और।
देखते हैं कि ये कहाँ तक के इसका रिज़ल्ट आता है। तो मैं ये दूसरी टाइम यूज़ करने जा रहा हूँ और मे बी ये रिज़ल्ट अच्छा दे। तो मैं इस फाइल को मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इंपोर्ट, और इंपोर्ट करने के बाद हम इसको लाइक करते हैं अच्छे से इन्हेंस। तो ये इमेज था इसका जो मुझे क्लाइंट ने दिया था एज अ रेफरेंस के हिसाब से। तो मैंने इसी को इसको लाइक इंपोर्ट किया था इसमें, और मैं इसको रेसिडेंट्स में ले आऊँगा, और रेसिडेंट के बाद मैं इसको एक्सटीरियर में ले आऊँगा, और पूल एरियाज़ यहाँ पर सारी चीज़ें पूछ रहा हो पूछ रहा है, और interior style, living room area and like आपको मॉडर्न चाहिए या फिर टॉपिकल चाहिए, तो मैं मॉडर्न में इसको ले लेता हूँ एक तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। और अब यहाँ पर एज आ खाली ये सारी चीज़ें आएंगी तो मैंने आपको बता दिया था, यहाँ पे आ जाएगा अपग्रेड वाला ऑप्शन जो पेड है, तो उसको हमें लेना नहीं है। तो सिंपली हमें यहाँ पे रेंडर पे क्लिक कर देना है, और क्लिक करने के बाद सॉरी मैंने इसको एक्सटीरियर पे नहीं लिया था, पता नहीं मेरे मेरे ख्याल से क्या ये रिज़ल्ट आता है, तो मैंने इंटीरियर पे क्लिक कर दिया है। तो ये हमारा सामने आ रहा है धीरे धीरे करके। It's taking time, it's taking too much time, I don't know क्यों। इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ मैं, देखता हूँ कि क्या आता है।
ओके ओके आप देख रहे होंगे कि ये इसने थोड़ा हद तक के फिर से डिज़ाइन अच्छा बना दिया है। <laughs> और वाह, it's it's not like a bad, it's good. Okay, तो थोड़ा ये I don't know क्यों इतना टाइम ले रहा है, इससे पहले उतना टाइम नहीं लिया था और इस बार बहुत टाइम ले रहा है लोडिंग होने में। ओके, तो आप ये देख रहे होंगे कि ओपन हो जा मेरे भाई, इतना टाइम क्यों ले रहा है। ये हमारी पास्ट इमेज है, ठीक है, ये हमारी करंट इमेज है। तो इसने ममटी वगैरह भी अच्छे से डिज़ाइन कर लिया है और प्लांट्स वगैरह भी अच्छे से रख दिया है इसने टेरिस पे। और मेरे हिसाब से इसने परगोला टाइप का भी डिज़ाइन कर दिया है। ये थोड़ा बहुत मेरे ख्याल से ये परगोला है या I don't know क्या है ये। और बैकग्राउंड भी क्रिएट कर दिया है इसने अच्छे से। और बैकग्राउंड में क्या क्या है ये, लाइक इट्स नॉट क्लियर कि क्या दिख रहा है बैकग्राउंड में। और ओके ओके ये सामने I don't know क्या है, ठीक है, आ, हद तक के ठीक है, इसने अच्छे से डिज़ाइन कर लिया है। और अब मैं आपको बता दूं, इसको मैं मैंने क्या किया था, इसको मैंने कैनवा में जा कर के अच्छे से इसको एडिट किया था, आ, इसके इमेज को एडिट किया था, फिर उसके बाद बैकग्राउंड को भी एडिट कर दिया था, अच्छा खासा ये एडिट हो गया था। तो चलते हैं और लाइक इसको कर लेते हैं सेव। ओके, मैंने कर लिया इसको डाउनलोड। और चलते हैं हम लोग यहाँ पे इसके कैनवा के फोल्डर में और इसको इंपोर्ट कर लेते हैं, डाउनलोड फाइल। ओके, ये हो गया हमारा। ओके ओके ओके, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको हम लोग कर देते हैं डिलीट यहाँ से इस तरीके से, या फिर इसको रखे रहने देते हैं। और आ, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। पहले मैं इसके बैकग्राउंड को रिमूव करूँगा। तो बैकग्राउंड को रिमूव करने के बाद मैं इसके एक यहाँ पे मैजिक टूल है, मैजिक टूल की हेल्प से आप अपने इस वाले पार्ट को कुछ चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे लाइक डिस्क्राइब करेंगे, यहाँ पर होल इमेज का आपको सेलेक्ट होल इमेज ले लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे जैसे ही आप डिस्क्राइब करेंगे, जैसे I want I want pool, pool. Okay, and जैसे आप यहाँ पे जनरेट करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा आ, पूल का और मल्टीपल यहाँ पे चीज़ें आ जाएंगी। थोड़ी सी लाइक टाइम लेगा, बट यहाँ पर <laughs> फूल आ जाएगा। बट ये बहुत गंदा रिजल्ट दे रहा है। <laughs> ओके, आ, मैं कुछ और करने की कोशिश करूँगा, जैसे कि swimming pool, swimming swimming pool. Okay, अब देखता हूँ कैसा आता है। Oh my god, why it's not uh, doing well, I don't know. एक काम करता हूँ मैं होल एरिया को ना लेकर के आ, अच्छा हाँ सॉरी, मैंने होल एरिया यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, तभी से इसने जो है चीज़ों को गड़बड़ कर दिया है। तो मैं ब्रश लेकर के जितना एरिया मैं लेना चाहता हूँ उतना ले लूँगा। ओके, ये, ये अच्छे से इसने कर लिया है। ओके, अब यहाँ पे करता हूँ जनरेट। ये देखिए, इट्स मच फाइन। ओके, ये थोड़ा अच्छा लग रहा है ये वाला एरिया। आप आ, एक आ, एक चीज़ और करते हैं, हम इसको और अच्छे से करते हैं, लाइक इस वाले रीसेट ब्रश इतना पार्ट ले लेते हैं, जैसे कि ये हम इतना ही पार्ट ले लेंगे अपने स्विमिंग पूल के लिए। ओके, और अब देखेंगे कि हमारा क्या आ रहा है। तो ये एआई टूल यहाँ पे भी है, बट आपको यहाँ पर पेड मिलेगा। ओके, तो ये भी खुद हद हद तक के नहीं कर पा रहा है। ये देखिए, वही ठीक था जो हमारा उतना एरिया लिया था उसने। तो इस वाले एरिया को हम लोग एक चीज़ और कर सकते हैं कि हम यहाँ पे रोड देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, इसको एडिट करके रोड डाल देता हूँ, रोड। ओके, ओके, ये देखिए, ये, ये थोड़ा मस्त लग रहा है वैसे। ओके, और भी चीज़ें तो मेरे ख्याल से नहीं सही आ रही हैं। ये अगर हम यहाँ पे ग्राउंड डालना चाहें तो ग्राउंड भी अच्छे से डाल सकते हैं। ये देखिए <laughs> not bad. Okay, it's, it's crazy, it's, it's very crazy, too much crazy. Okay, ये तो बिल्कुल से जो है हाईवे निकाले दे रहा है। It's not pretty good. Okay okay okay, let's make some like, uh, uh, like garden, garden. Okay okay, it's <laughs> wow, it's, it's pretty, it's pretty like. Okay okay okay, let's make like जो हमने किया था अभी, लाइक रोड वाला, जो हमने रोड पे क्लिक करने के बाद लगे लाइक इसके बाद जो आपका गार्डन वाला एरिया आ रहा था ना, वो अच्छा लग रहा था मुझे, तो उसको ही हम फाइनल करते हैं। और मेरे हिसाब से अब पता नहीं वो आए या ना आए, I think so कि वो अब आएगा। हम्म, तो यहाँ पे एक काम करते हैं हम लोग, यहाँ पे ग्रास लिख देते हैं और ब्रश वाले एरिए को थोड़ा सा हम लोग कर लेते हैं कम। ओके, ये हो गया कम, इतने ही एरिए में हम रखते हैं अपना ये, और यहाँ पे लिख देते हैं ग्रास। ठीक है, यस। हम्म, ये क्या टाइप का है, I don't know किस क्या दे रहा है ये। ग्राउंड एंड ग्राउंड ग्रास लिख देते हैं, या फिर ग्राउंड विद ग्रास लिख देते हैं, ऐसा कुछ करते हैं हम लोग ना। ग्राउंड विद ग्लास, ग्रास।
I don't know अब कैसा आता है। हम्म ये थोड़ा हद तक क्या आया है ये वाला। और see result brush make it okay. इस वाले को फाइनल करूँ क्या मैं? हम्म मेरे ख्याल से थोड़ा और जनरेट करके दे दिख लेता हूँ। It's not looking good. It's fine. इस, इसी को ले लेते हैं, इसी को डन कर लेते हैं। थोड़ा कंक्रीट टाइप का दिख रहा है। और अब हम यहाँ पे एक आ, स्काई को लगाते हैं यहाँ पर, और क्योंकि ये वीडियो बहुत लेंदी हो रही है तो यहाँ पे आ, स्काई का यूज़ करते हैं बैकग्राउंड के लिए। ओके, इस तरीके से, और इसकी पोजीशनिंग बैक कर लेते हैं और ये इस तरीके से हमारा आ गया सीन। ठीक है, तो आ, थोड़ा स्काई को हम चेंज करके देखते हैं कि हमारा ये स्काई किस तरीके से आ रहा है और और भी स्काई किस तरीके से आ रहे हैं। अरे यार ये लग क्यों नहीं रहा है? हम्म, पीछे की तरफ ये ले ही नहीं रहा है। हम्म, मेरे हिसाब से हम लोगों ने इसको थोड़ा सा गलत कर दिया है। ओके, कंट्रोल जेड करके हम लोग इसको करते हैं सही से। ओके, इसको कर देते हैं डिलीट और इस वाले स्काई को लेके आते हैं।
इसमें इसमें कंपैरिजन करेंगे कौन सा स्काई बेहतर आ रहा है। हम्म, ओके, मेरे हिसाब से यही वाला मज़ेदार है। तो पीछे वाले स्काई को हटा देते हैं हम लोग और इसी वाले स्काई को रखते हैं। ये थोड़ा सनसेट क्या थोड़ा सा फील दे रहा है और इसको कर लेते हैं बैक। ओके, तो ये हमारा हो गया। अब इस इमेज को करते हैं हम लोग अच्छे से सेट। यहाँ पर लाइक इसके टेम्परेचर वगैरह को अच्छे से हम लोग इसको मेंटेन करते हैं और ब्राइटनेस को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और कंट्रास्ट को भी, और थोड़ा बहुत हाईलाइट भी कर लेते हैं, शेडो भी बढ़ा देते हैं, शार्पनेस वगैरह भी दे देते हैं, क्लैरिटी भी दे देते हैं उसके अलावा, ठीक है, टेक्सचर में और, और चीज़ें हैं, ठीक है, ये ठीक, ओके। तो गाइज़ ये आपके सामने आपको एक एआई से बना हुआ रेंडर नज़र आ रहा होगा। तो हमने हद तक के इसको अच्छे से कर लिया है और इसका मैं एक तरीके से एक इमेज निकाल लेता हूँ थोड़ा हाई में। तो गाइस जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कैनवा में, ऑलमोस्ट ये पेड है। जैसे कि बैकग्राउंड मैंने किया, बैकग्राउंड के अलावा जो मैं एआई मैंने टूल किया, एआई जो मैंने यूज़ किया, सॉरी, <laughs> उसको मैंने लाइक हमारा ये पेड ही वर्जन वर्क किया है कैनवा में। और ये आप देख रहे होंगे कि कैसे स्काई लगाया मैंने और कैसे इसके बैकग्राउंड को चेंज करा, उसके अलावा मैंने कैसे इसको और इन्हेंस किया। It's not a better but हाँ ये ठीक है जहाँ तक के अगर देखा जाए तो इट्स नॉट लाइक बहुत अच्छा व्यू हमारे सामने नज़र आया है, but it little bit good. Okay, so guys इस वीडियो को यहीं तक के रखते हैं क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है ये वाली। तो आई होप इस वीडियो को आपको लाइक बहुत ही प्यार मिला होगा, <laughs> लाइक बहुत ही नॉलेज मिली होगी मेरे हिसाब से। सो इफ़ आपके साथ ऐसा होता है, जैसे कि कभी ऐसा होता है कि क्लाइंट बहुत ही जल्दी में रहता है कि मुझे डिज़ाइन अभी चाहिए, दो घंटे में चाहिए और आपके पास टाइम नहीं है, तो आप ये एक ट्रिक को आजमा सकते हैं जिसे मैंने अपने क्लाइंट के साथ किया था। तो वो उसको थोड़ा बहुत सुकून मिल जाता है क्लाइंट को। तो इस एआई की हेल्प से आप ये काम कर सकते हैं अगर आपके साथ ऐसा होता है तो। तो थोड़ा बहुत उसको सुकून मिलेगा और आपको थोड़ा बहुत टाइम भी मिल जाएगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बस मेरा यही आपसे गुजारिश है और इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। बाय, अपना ख्याल रखिएगा।